आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं भारत के सबसे पहले बॉलर के बारे में, जिसके आगे बड़े बड़े बैट्समैन ने हार मानी थी। जी हां, हम बात कर रहे हैं भारत के सबसे पहले बॉलर mohammad Nissar के बारे में। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल को क्लिक करें ताकि अगला वीडियो आपके पास पहुंच सके। साल 1932 में भारत ने अपने पहला टेस्ट मैच खेलने के लिए इंग्लैंड का दौरा किया था। ये मैच लॉर्ड्स के मैदान पर पहला टेस्ट मैच खेला गया था। इस मैच में कई सारे रिकॉर्ड बने, जैसे कि भारत के लिए पहला रन बनाने का रिकॉर्ड, पहला विकेट लेने का रिकॉर्ड। भारतीय टीम में mohammad Nissar का चयन हुआ था। निसार ने भारत के लिए पहली गेंद फेंकी थी। इस मैच में निसार शानदार प्रदर्शन करते हुए पहली पारी में पाँच विकेट लिए थे। उनकी गेंदबाजी के सामने इंग्लैंड के बल्लेबाज बेबस नजर आए थे। mohammad Nissar भारत के पहले तेज गेंदबाज थे। यह भी माना जाता है कि भारत में आज तक हुए तेज गेंदबाजों में सबसे तेज और सर्वश्रेष्ठ थे। निसार का जन्म 1 अगस्त 1910 को पंजाब के होशियारपुर में हुआ था। दाएं हाथ के fast bowler Nissar भरपूर जोश के साथ गेंद को स्विंग व कट कराने में सक्षम थे, लेकिन इससे भी बढ़कर उनकी स्पीड थी। निसार ने वर्ष 1932 से 1936 के बीच छः टेस्ट खेलते हुए 25 विकेट झटके थे। इसमें 13 विकेट विकेट आउट से लिए। अमर सिंह के साथ उनकी जोड़ी कमाल की थी। उन्होंने अपनी पहली और आखिरी टेस्ट मैच में पाँच विकेट चटकाए थे। जब भारत का बंटवारा होने लगा तो कई नवाबों ने निसार को भारत के पक्ष में रहकर खेलने का अनुरोध किया, लेकिन उनका दिल पाकिस्तान के लाहौर में ही बस गया था। बंटवारे के बाद निसार ने अपनी भारतीय साथियों से पत्र के माध्यम से संपर्क बनाए रखा। आपको बता दें कि mohammad Nissar पाकिस्तान cricket बोर्ड के संस्थापक भी बने। उन्होंने पाकिस्तान की पहली टीम चुनी। राजनीति के कारण निसार ने जल्द ही cricket प्रशासन को अलविदा कह दिया। 11 मार्च उन्नीस को तिरपन साल की उम्र में ट्रेन यात्रा के दौरान दिल की गति रुकने से उनका निधन हो गया और मौत के समय भी निसार का cricket किट उनके साथ ही था। वीडियो देखने के लिए और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए धन्यवाद।